हेलो एवरीवन, आज है हमारे challenge का डे फाइव। इसमें हम डिस्कस करेंगे financial planning, यानी कि आप अपनी salary को कैसे budget करके प्लान कर सकते हैं। तो इसमें हम यूज़ करेंगे फिफ्टी थर्टी और twenty rule. Fifty thirty twenty rule क्या होता है ये मैं आपको बताती हूँ। फिफ्टी परसेंट उसमें needs पे जाता है, यानी कि जो हमारे फिक्स्ड expenses होते हैं। फिक्स्ड expenses वो होते हैं जैसे rent है हमारा, education है, utilities है, कार का पेमेंट है, groceries है, ये सारे हमारे फिक्स्ड expenses होते हैं, यानी कि जो हमारी ज़रूरत है जिसके ये टूवर्ड्स needs. अगर हमारी salary पचास हज़ार है तो इसका फिफ्टी परसेंट यानी कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हमारा जाएगा needs में, यानी कि फिफ्टी परसेंट के उसमें। तो ये जो फर्स्ट रूल होता है वो टूवर्ड्स needs की तरफ जाता है। सेकेंड रूल हमारा आता है wants. Wants ये होता है कि wants में आप मतलब flexiblespending होती है, ये फ्लेक्सिबल खर्चे होते हैं हमारे, जो कि जैसे सपोज़ अगर हमारी salary पचास हज़ार है उसका तीस परसेंट यानी कि पंद्रह हज़ार हम इसमें खर्च करेंगे। और फ्लेक्सिबल जो expenses रहते हैं वो होते हैं जैसे diningout, हमें खाना खाने के लिए बाहर जाना है, या हमें नए कपड़े खरीदने हैं, या फिर हमें मूवी देखने के लिए जाना है, entertainment के लिए जाना है, या फिर हमें कहीं पे travel करना है, कहीं हमें घूमने जाना है। तो ये सारे के सारे होते हैं flexiblespending. अगर किसी महीने आ, हमारी salary में से ये पार्ट मान लो थोड़ा बहुत अप एंड डाउन रहता है और नहीं बच पाता, तो उसमें हम travel नहीं कर पाते हैं या entertainment नहीं जा पाते हैं, तो ये flexiblespending होते हैं। थर्ड हमारा होता है savings. Savings का मतलब है कि आप इसको चाहे investment बोल सकते हैं, लेकिन savings नाम इस, इसको इसलिए दिया गया है कि इसमें आप ट्वेंटी परसेंट सेव कर सकते हैं। अगर आपकी salary पचास हज़ार है तो दस हज़ार आपको सेविंग करनी ही करनी है। उससे क्या होगा इसमें आ, उससे क्या होगा कि आपको फ्यूचर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप इसमें emergency fund एक रख सकते हैं जो आपको कैश के रूप में भी हो सकता है, अकाउंट में भी हो सकता है। आप इसमें retirement की पॉलिसी लेके रख सकते हैं, आप इसमें student के लिए चाइल्ड प्लान लेके रख सकते हैं और investment कर सकते हैं, और क्रेडिट कार्ड के बिल वगैरह रहते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा 50-30-20 rule जो कि financial planning में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर, फॉलो और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा भूलिएगा। ऐसी वीडियो मैं आपके लिए लेती आती रहूँगी। तब तक के लिए supermombynighatnaushad को फॉलो करते रहिएगा। Bye bye.